माननीय चेयरमैन साहब से, सुनीत कुमार जी से मेरा वीडियो देखते हैं वो, बराबर देखते हैं और मुझे अच्छा लगता है कि सर मेरा वीडियो देखते हैं।
हम्म। पिछले बार आप पे कार्रवाई भी किए थे।
हाँ, मेरे मेरे ऊपर कार्रवाई भी किए। जंप होता है वो कमर से, थाई से और जॉइंट्स। यदि आपका मजबूत है जंप आपका सबसे बेस्ट होगा, बेस्ट होगा, बेस्ट होगा। दस मिनट लगाएं, पंद्रह मिनट लगाएं, बीस मिनट लगाएं, तीस मिनट लगाएं, चालीस मिनट लगाएं, पैंतालीस मिनट तक लगाएं, बस। रुकेगा नहीं साला, थकेगा नहीं साला, झुकेगा नहीं साला। पेट बढ़ाने के लिए मैं बोल रहा हूँ साबूदाना का खीर, हलवा बनाना है आलू का। दूसरा चीज़ है आपका पनीर, डेली कच्चा पनीर। कम करने के लिए कॉफ़ी, कॉफ़ी तैयार करेंगे पानी में, उसमें कुछ शुगर उगर नमक नहीं रहेगा, एक नींबू उसमें निचोड़ देंगे, पी करके ग्राउंड में आएंगे। कि सैंड वर्कआउट करें लेकिन तरीके से, पहले इंडोरेंस कर लें, बीस मिनट, तीस मिनट, चालीस मिनट का इंडोरेंस कर लें, उसके बाद हिल वर्कआउट करें, उसके बाद स्टेप वर्कआउट।
नमस्कार, आप BOLE BHARAT देख रहे हैं, मैं हूं राज मोहन तिवारी। बिहार में अभ्यर्थियों की कई तस्वीरें और वीडियोज हमेशा वायरल होते हैं। कभी गंगा के किनारे घाटों पर पढ़ाई करते तो कभी गंगा के बीच में बालू पर मेहनत कर पसीना बहाते। मेरे पीछे आप तस्वीर देख सकते हैं, ये तमाम जो भी आपको युवा नजर आएंगे ये अभ्यर्थी हैं। ये गंगा के बीच में बालू पर फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं। फिजिकल की तैयारी क्यों? क्योंकि बिहार में 2213 daroga की बहाली के लिए पीटी और मेंस हो चुका है। जो भी अभ्यर्थी पीटी और मेंस में पास किए हैं, अब बारी है उनके लिए फिजिकल की, यानी कि शारीरिक दक्षता परीक्षा देने की। और इसके लिए तमाम जो अभ्यर्थी हैं वो लगातार जीतोड़ मेहनत कर रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं। और देखिए कहाँ पर, सड़कों पर नहीं, बालू पर। क्यों? आखिर बालू पर करने का क्या फ़ायदा होगा, ये तमाम हम जानेंगे। उनके ट्रेनर Monu Ranjan भी हमारे साथ जुड़ेंगे, तमाम अभ्यर्थियों से भी बात करेंगे। सबसे पहले ट्रेनर Monu Ranjan के साथ जुड़ेंगे। पहले भी कई बार जुड़े हैं। रेत पर गंगा के बीच में अभ्यास कराने का क्या मकसद?
पिछले बार तो फरमान जैसे जारी हुआ था टाइगर जंप बैंड। किस दिन पता चलता है बच्चों को? जिस दिन बच्चे जंप करने जाते हैं, जिस दिन बाईस मार्च, बाईस मार्च वो जो काला दिन था वो अभी तक याद है। आज भी तीन हज़ार से लेके चार हज़ार अभ्यर्थी कोर्ट में हैं, चाहे वो मेडिकल वाले हों बच्चे, चाहे वो टाइगर जंप वाले बच्चे हों। तो आयोग का फिर से बड़ा फरमान बीपीएसएससी का कि 20 दिन के अंदर आपका दौड़ लेंगे।
हम्म।
मेंस का भी रिजल्ट प्रकाशित हो गया है, मेरिट लिस्ट इन लोगों का बनना है मेंस के एग्जाम से, लेकिन बच्चों के लिए फिजिकल बहुत बड़ा योगदान रखता है।
हम्म।
अब बच्चे कभी रनिंग किए नहीं, बच्चे हैं जीरो, और बच्चे का स्टेमिना, इंडोरेंस, पावर, स्पीड, ये सारा में से एक भी पार्ट बच्चों के अंदर नहीं है। अब बच्चे को बहुत जल्दी करना है, क्योंकि देखिए होल एंड सोल आयोग है, लेकिन थोड़ा सा समझना चाहिए, थोड़ा सा ड्यूरेशन और भी पंद्रह दिन बीस दिन, लगभग एक महीना पैंतालीस दिन इतना तो होना चाहिए, पैंतालीस दिन तक होना चाहिए कम से कम।
हम्म। कितना होना चाहिए? हम्म।
लेकिन अब नहीं है तो उसी को मद्देनज़र रख करके होता क्या है राजमोहन जी, आप तो बहुत बार बच्चों का आवाज़ बने हैं। होता क्या है बच्चों का कि इनका इंडोरेंस बहुत कमज़ोर होता है, और बालू में इंडोरेंस, काफ मसल्स, इंडोरेंस का मतलब क्षमता, सांस, ब्रीदिंग, हम लोग अपने भाषा में स्पोर्ट्स में एथलीट के भाषा में इंडोरेंस बोलते हैं, कंटिन्यूअस रनिंग।
हम्म। एंड्योरेंस का मतलब क्या होता है? हम्म।
तो बच्चों को 1600 मीटर भागने के लिए 45 मीटर कंटिन्यू, 45 मिनट कंटिन्यूअस रनिंग चाहिए।
हम्म। हम्म।
लगातार आपको भागना है 45 मिनट तक।
हम्म।
45 मिनट यदि आप भाग लिए लगातार, दैट मीन्स कि आपका 1600 मीटर तैयार हो गया।
हम्म।
गर्ल्स को भी वही चीज़ है, 1000 यदि उसको भागना है तो 35 मिनट का इंडोरेंस उसमें होना ही होना है। लेकिन बच्चे को धीरे धीरे हम तैयार कर लिए। मेरे बच्चे 30 से 35 मिनट तक बॉयज़ में तैयार हो चुके हैं इंडोरेंस। आज सैंड पे लाए हैं और सैंड पे इंडोरेंस और हील वर्कआउट और स्पीड, ये तीनों चीज़ आज डेवलप करेगा।
हम्म।
इंडोरेंस में कंटिन्यूस रनिंग अभी 20 मिनट करवाया, हिल के लिए ऊपर जाना फिर नीचे आना, आप देख भी सकते हैं पूरा अच्छे से एकदम गंगा के किनारे एकदम स्वच्छ वातावरण में बच्चे एकदम जी जान से लगे हुए हैं।
हम्म।
और इसके लिए मैं तत्पर इसलिए हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा खराब लगता है as a sportsman, as a physical education teacher कि मेरे जिंदा रहते बिहार में आ कोई भी बच्चा पैसे के कारण, कोई भी बच्चा ट्रेनिंग के कारण, कोई भी बच्चा नॉलेज की कमी के कारण वो छटा जाए यदि फिजिकल में, तो मेरा जिंदा रहना नहीं रहना बराबर है।
फिजिकल होने वाला है जून फर्स्ट वीक से, शायद आयोग लेना शुरू कर दे। फिजिकल में क्या-क्या इवेंट्स होंगे?
1600 metre high jump, long jump और शॉर्ट पुट। आपके चैनल के माध्यम से पूरे बिहार के नौजवान, बिहार के शेर और शेरनी को मैं कहना चाहता हूं कि सैंड वर्कआउट करें, लेकिन तरीके से। पहले इंडोरेंस कर लें, 20 मिनट, 30 मिनट, 40 मिनट का इंडोरेंस कर लें, उसके बाद हिल वर्कआउट करें, उसके बाद स्टेप वर्कआउट। अभी स्टेप, अब अब इन लोगों का नेक्स्ट जो सेशन है वो है स्टेप वर्कआउट।
हम्म।
और बच्चे बहुत ही जोश और जुनून के साथ लगे हैं और हम भी इनके साथ पीछे पड़े हुए हैं। आपके चैनल के माध्यम से मैं बता दूं, जितने भी गरीब बच्चे हैं, बहुत दूर दूर से हैं, नहीं ट्रेनिंग ले पा रहे हैं, तो उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट वो सबसे पहले Monu Ranjan के पास आए, गुरुकुल फिजिकल सेंटर आए, गांधी मैदान गेट नंबर पाँच आए। मेरा number nine five seven two three two six one zero zero. कभी भी कोई भी प्रॉब्लम है, नी में दर्द है, पेन है, पैर नहीं उठ पा रहा है, खाने में प्रॉब्लम है, डाइट में प्रॉब्लम है, ओवरवेट है, अंडरवेट है, किसी भी तरह का समस्या है, Monu Ranjan उसके लिए तैयार है। और जोश और जुनून से कीजिए। बहुत सारे बीपीएससी वाले स्टूडेंट हैं, नाइन्टी परसेंट बच्चे बीपीएससी कभी आज तक फिजिकल नहीं दिए हैं।
हम्म।
मैं उस भाइयों को कहना चाहता हूं, ऐसे किसी का जय जयकार नहीं होता और मेहनत करने वाले की कभी हार नहीं होती, हार नहीं होती।
पिछले पिछले बार 2446 में हमने ये भी देखा था कि हाई जंप के लिए जो गद्दा है उसे नीचे जमीन में गड़वा दिया गया था, क्या इस बार भी वो चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं?
देखिए, ये चीज़ तो गलत था।
हम्म।
यदि आप गद्दे को अंदर कर देंगे, बैट को आधा तोड़ करके बल्ले बल्लेबाज को दे देंगे, तो ये सारा इक्विपमेंट से छेड़खानी नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपके कोई रूल रेगुलेशन में जो ओलंपिक में फॉलो आप गद्दा यदि दे रहे हैं तो तरीके से हाँ, आपको जो बैन करना है उसको जब फिजिकल आएगा, जैसे फिजिकल का एडमिट कार्ड आएगा, मैं अभी भी अपील करता हूँ माननीय चेयरमैन साहब से, सुनीत कुमार जी से, मेरा वीडियो देखते हैं वो बराबर देखते हैं और मुझे अच्छा लगता है कि सर मेरा वीडियो देखते हैं।
हम्म। हम्म। पिछले बार आपने करवाई भी थे।
हाँ, मेरे मेरे ऊपर कार्रवाई भी किए।
मोनू जी, आखिरी पड़ाव में अगर तैयारी की बात करें, फिजिकल तैयारी की और स्टेमिना की, कि स्टेमिना को कैसे बनाए रखें, तो उसके लिए क्या करना होगा?
सबसे पहले इंडोरेंस एक्सरसाइज करें।
हम्म।
इंडोरेंस जो स्टार्टिंग में जैसे बच्चे आते हैं तो वॉक करें, 10 किलोमीटर, 15 किलोमीटर, 20 किलोमीटर क्षमता रखें वॉक करने का। जब 20 किलोमीटर का आपका क्षमता हो जाए, उसके बाद आप जो है हल्का हल्का जॉगिंग करें, 10 मिनट लगाएं, 15 मिनट लगाएं, 20 मिनट लगाएं, 30 मिनट लगाएं, 40 मिनट लगाएं, 45 मिनट तक लगाएं, बस।
हम्म।
उसके बाद जब आपका इंडोरेंस हो गया, उसके बाद उसको लैप में कन्वर्ट करें, 200 का स्ट्राइक मारें, 300 का स्ट्राइक मारें, 6, 400 का स्ट्राइक मारें, 5, 1000 का स्ट्राइक मारे, 5, ऐसे कर करके आप स्पीड को डेवलप करें। पेस वर्कआउट में आए, उसके बाद स्लो फास्ट करें, 50 मीटर स्लो, 50 मीटर फास्ट, इस तरह करके पूरा लैप 10 राउंड 10 मिनट तक स्लो फास्ट रनिंग करें।
हम्म। हम्म।
सप्ताह में एक एक दिन हर एक चीज़ के।
हाई जंप और लॉन्ग जंप के लिए?
हाई जंप लॉन्ग जंप के लिए स्ट्राइक स्टेप खोलें, पावर वर्कआउट ज़्यादा करें, थाई वाला पर वर्कआउट ज़्यादा, क्योंकि जो जंप होता है वो कमर से, थाई से और ज्वाइंट्स यदि आपका मजबूत है, जंप आपका सबसे बेस्ट होगा, बेस्ट होगा, बेस्ट होगा। थ्रो, थ्रो के लिए कुछ कहना ही नहीं है, चेस्ट से थ्रो करें। टेक्निक जो जितने भी चीज़ें हैं यूट्यूब से भी आप देख सकते हैं, कहीं भी देख सकते हैं। और इस बच्चों को क्या मोटिवेट करना है जो कि जिए हैं आज पाँच साल से, चना खा करके, सत्तू पी करके, खिचड़ी खा करके, बाहर में रह रह करके, गरीब, इतना गरीबी मैंने देखा है सर, मत पूछिए। इसीलिए हमेशा मैं भी अपने ज़माने में, मैं भी अपने समय में बहुत स्ट्रगल करके यहाँ तक आया हूँ।
वेट जिसका ज़्यादा है वो कैसे आखिरी पलों में अपने को सही करे?
वेट ज़्यादा जिसका है वो कम करने के लिए कॉफ़ी कॉफ़ी तैयार करेंगे पानी में, उसमें कुछ शुगर उगर नमक नहीं रहेगा, एक नींबू उसमें निचोड़ देंगे, पी करके ग्राउंड में आएंगे।
हम्म। हम्म।
यदि वो हो जा रहा है तो ठीक है, नहीं तो गिलोय का जूस पीजिए एक गिलास सुबह सुबह। उसके बाद नहीं वो हो पा रहा है तो आप एलोवेरा का जेल पीजिए, उससे बहुत जल्दी, एलोवेरा का जूस उससे बहुत जल्दी रिड्यूस होता है फैट। ये फैट का चीज़ें थी। और नींद ज़्यादा लें, दूध का मात्रा ज़्यादा बढ़ाएं, बड़ा खजूर, खजूर जो होता है बड़ा वाला स्टैंडर्ड 400, 500, 600 किलो जो देता है रुपया वाला, उसको खजूर को 4-5 जरूर खाएं, ज़्यादा उससे मतलब नहीं है।
हम्म हम्म। वेट कम हो या ज़्यादा सब कुछ है।
जूस, क्योंकि गर्मी का टाइम है, जूस 3 से 4 गिलास फल का जूस, फ्रूट्स का जूस जरूर पिए।
हम्म। जैसे में?
जैसे मैं संतरे का जूस, मिक्स जूस, और भी बहुत तरह के जूस हैं। फ्रूट जूस में बीट का जूस, एक आंवला का जूस होता है, उसको सप्ते में 2 दिन जरूर पिएं, क्योंकि उसका जो एक सी है, विटामिन सी, वो बॉडी में जाना बहुत ज़रूरी है। वेट बढ़ाने के लिए मैं बोल रहा हूँ साबूदाना का खीर, हलवा बनाना है आलू का। दूसरा चीज़ है आपका पनीर, डेली कच्चा पनीर दुकान में जाएं 200 ग्राम खरीदें, वर्कआउट के बाद खा लें।
हम्म।
स्पंज खाएं, अंडा का सेवन करें, ठीक है। रेड मीट का आप जरूर वीक में 2 दिन जरूर करें।
हम्म।
मछली का ज़्यादा यूज करें। यदि आप वेजिटेरियन हैं तो आप मशरूम का यूज करें, आप उसके बाद पनीर का ज़्यादा यूज करें। तो प्रोटीन, और एक आता है प्रोटीन, एक अच्छा प्रोटीन नहीं समझ में आता हमसे भी सजेशन ले सकते हैं कोई भी बच्चे, कोई दिक्कत।
इंजरी जिसको हो अभी लास्ट टाइम में।
इंजुरी हो खाना ज़्यादा खाएं और इंजुरी से बचें, रोड पे नहीं दौड़ें, बालू का यूज करें या ग्रासी ग्राउंड का, कभी भी रोड पे ना दौड़ें।
हम्म। हम्म।
रोड पे दौड़ेंगे पैर का इंजुरी हो जाएगा, ज्वाइंट्स में इंजुरी हो जाएगा, सीन में इंजुरी हो जाएगा, एंकल में इंजुरी हो जाएगा।
जिसको हो गया हो वो क्या करे?
उसका हो गया है वो मेरा, मेरे, अ, हमसे जुड़े, हमसे बात करें, उसके लिए आइसिंग करें सबसे पहले।
हम्म।
हॉट बैग एक आता है 150 में, उसको गर्म करें और वोलिनी जेल, वोलिनी जेल को लगाएं और उसमें सेकें।
हम्म।
हॉट एंड कूल थेरेपी करें, उससे बहुत जल्दी पेन रिलीफ होगा। पहले ठंडा देंगे, पहले बर्फ़ को बांध लेंगे जहाँ पे दर्द है, आधा घंटा तक छोड़ देंगे, फिर 10 मिनट के बाद गर्म करेंगे अपना हॉट बैग को, वोलिनी को लगाएंगे और वहाँ पे हॉट बैग देंगे, वो बहुत जल्दी रिलैक्स हो जाएगा।
चलिए आखिरी पल में अगर कुछ कहना हो उन अभ्यर्थियों से जिनका फिजिकल होना है तो क्या कहेंगे?
कभी भी हिम्मत नहीं हारना है, कभी भी आपको हिम्मत नहीं हारना है। आप में वो ऊर्जा है, आप में वो ताकत है, आप में वो शक्ति है, एक है ना अभी जो बहुत लेटेस्ट अभी चला है, झुकेगा नहीं साला, है ना, तो वही भी रुकेगा नहीं साला, थकेगा नहीं साला, झुकेगा नहीं साला, दरोगा तभी बनेंगे आप।
हम्म, पुष्पा का
यही मैं अपने आप को कहूँगा, ऐसे कभी किसी का जय जयकार नहीं होता है मेरे शेर और शेरनी। और हम मेहनत करने वाले की कभी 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 हार नहीं हुई है। लगन से, निष्ठा से, ईमानदारी पूर्वक मेहनत कीजिए, सफलता जरूर आपको मिलेगा, जरूर मिलेगा। यदि जंप में प्रॉब्लम हो, लॉन्ग जंप में प्रॉब्लम हो, तो मेरे संस्था से जुड़ सकते हैं। टेक्निकल चीज़ें यहाँ पे कराया जाता है। और सभी बच्चे देखिए एक घंटा से वर्कआउट कर रहे हैं सैंड में, और सभी देखिए एकदम टकाटक खड़े हैं। तो आगे जो है, आगे और स्पीड वर्क भी है, आगे स्पीड वर्क भी आप देखेंगे। तो बच्चे इस तरह का वर्कआउट आप जरूर करें, यूट्यूब के चैनल के माध्यम से आप सीखें। नहीं ज़्यादा दिक्कत होता है, गांधी मैदान आए, गेट नंबर पाँच, बाहर जो स्टेट में है उनके लिए हॉस्टल का भी फैसिलिटी रखा है। जो गरीब बच्चे हैं उनके लिए भी कुछ ना कुछ हम करेंगे। लेकिन आपको पता है हॉस्टल मैंने लैंड पे लिया है, तीन सौ बेड का लैंड पे लिया है, उनको भी हमको देना रहता है। लेकिन आगे जितने भी चीज़ें हैं, ट्रेनिंग, अंतिम सांस तक आपको वचन दे रहा हूं सर, आपके इस चैनल के माध्यम से आपको राजमोहन भाई आपके सामने ये शपथ लेता हूं, जो भी गरीब बच्चे आएंगे मेरे दरबार में, मेरे ट्रेनिंग सेंटर में, मेरे एकेडमी में, वो कभी भी खाली घूम के नहीं जाएंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग होगा अंतिम सांस तक Monu Ranjan का, ये वादा है आपसे।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे गुरुकुल फिजिकल सेंटर के ट्रेनर Monu Ranjan. इनके बारे में बता दूं कि लगातार अभ्यर्थियों की आवाज भी बनते हैं। फिजिकल में कहीं भी कुछ भी गड़बड़ी हो तो सबसे पहले कोई आवाज उठाता है तो वो Monu Ranjan. अभी भी अभ्यर्थियों के लिए लगातार इस गंगा के किनारे, गंगा के बीच में रेत पर किस प्रकार से तैयारी करवा रहे हैं वो हम आपको दिखा रहे थे। देखिए गंगा का ये किनारा किस प्रकार से आपको पानी नजर आएगा। अभी कम है इसलिए यहाँ पर आपको रेत नजर आएगा, बाद में जब बरसात का समय आएगा तो ये पूरा पूरा पानी से लबालब भर जाएगा। अब बने रहिए bole bharat के साथ, तमाम खबर हम आप तक पहुंचाते हैं, आगे भी पहुंचाते रहेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।